Welcome to dream के दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर बादशाह अकबर से संबंधित जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के इतिहास के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, मुगल शासक अकबर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का उत्तर है अकबर का जन्म 1542 ईस्वी में, 1542 ईस्वी में हुमायूं के प्रवास के दौरान अमरकोट में राणा बीरसाल के महल में हुआ था। और अकबर की मां का नाम हमीदा बानो बेगम था और अकबर के पिता हुमायूं थे। क्वेश्चन नंबर टू, 1556 ईस्वी में मुगल शासक अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? इसके कलानौर में हुआ था, पंजाब के कलानौर में मुगल शासक अकबर का राज्याभिषेक। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रारंभिक बाल्यावस्था में अकबर का संरक्षक कौन था? इस क्वेश्चन का उत्तर बैरम खां था, प्रारंभिक बाल्यावस्था में अकबर का संरक्षक। क्वेश्चन नंबर बैरम खां की सहायता में 1556 में ईस्वी में पानीपत के दूसरे युद्ध में अकबर के हाथों किसकी हार हुई थी? इस क्वेश्चन का हेमू विक्रमादित्य की हार हुई थी बैरम खां की सहायता में 1556 ईस्वी में पानीपत के दूसरे युद्ध में अकबर के हाथों। क्वेश्चन नंबर फाइव, 1576 में हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर के किस सेनापति ने महाराणा प्रताप को पराजित किया था? इस क्वेश्चन का मानसिंह को पराजित किया था, मानसिंह ने महाराणा प्रताप को पराजित किया था, वैसा माना जाता है। इसमें महाराणा प्रताप भी नहीं हारे थे और अकबर मानसिंह भी नहीं हारे थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सन 1571 ईस्वी में अकबर ने किस नगर की स्थापना की थी? इसके फतेहपुर सीकरी नगर की स्थापना की थी सन 1571 ईस्वी में अकबर ने। क्वेश्चन नंबर से, बुलंद दरवाजा अकबर द्वारा किस जीत के उपलक्ष्य में बनवाया गया था? इस क्वेश्चन गुजरात पर विजय के जीत के याद में बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था, अकबर द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट, अकबर ने किस स्थान धार्मिक परिचर्चा हेतु इबादत खाने की स्थापना 1575 ईस्वी में की थी?
इस क्वेश्चन का उत्तर फतेहपुर सीकरी में की थी। क्वेश्चन नंबर दक्षिण विजय के अंतर्गत बादशाह अकबर ने कौन कौन से क्षेत्र जीते थे? तो इसके खान देश पंद्रह सौ इक्यानवे में जीता था, दौलताबाद पंद्रह सौ निन्यानवे में जीता था और अहमदनगर सोलह सौ ईस्वी में जीता था और असीरगढ़ सोलह सौ एक में जीता था अकबर ने। क्वेश्चन नंबर अकबर ने कौन से धर्म की स्थापना की थी? तो इस क्वेश्चन का दीन ए इलाही धर्म की स्थापना की थी अकबर ने। सन पंद्रह सौ बयासी फिफ्टीन एटी टू ईस्वी में अकबर ने सभी धर्मों के उत्तम सिद्धांतों को लेकर तौहीद ए इलाही या दीन ए इलाही नामक नए धर्म की स्थापना की थी। क्वेश्चन में दीन ए इलाही धर्म स्वीकार करने वाला पहला और अंतिम हिंदू कौन था? इस क्वेश्चन का उत्तर बीरबल था। दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम एवं अंतिम हिंदू बीरबल था। और अकबर का राजकवि फैजी एवं बीरबल ने दीन इलाही धर्म स्वीकार किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अकबर के दरबार में कितने रत्न थे? इस क्वेश्चन के अंदर नौ रत्न थे अकबर के दरबार में। तो अकबर के दरबार में नौ रत्न के नाम से प्रसिद्ध नौ प्रसिद्ध व्यक्ति थे, इसमें बीरबल, मानसी, फैजी, टोडरमल, अरबुल अब्दुल रहीम खाना खान और अबुल फजल, तानसेन, हकीम मुकाम और मुल्ला दो प्याजा। अकबर के नौ रत्न थे बीरबल, मानसी, फैजी, टोडरमल, अब्दुल रहीम खाना खान और अबुल फजल, तानसेन, हकीम मुकाम और मुल्ला दो प्याजा। क्वेश्चन नंबर आईने अकबर की रचना किसने की थी? तो इस क्वेश्चन अबुल फजल ने की थी आईने अकबरी या अकबर नामा की रचना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, अकबर ने सीरी सीरी कलम, यहाँ पे सीरी कलम है, सीरी कमल नहीं है, सीरी कमल की उपाधि किसको दी थी? अकबर ने सीरी कमल कलम की उपाधि किसको दी थी? यहाँ पे कलम है, तो इसके अब्बू समद को दी थी अकबर ने सीरी कलम की उपाधि। क्वेश्चन नंबर अकबर ने जरी कमल कलम, जरी कलम की उपाधि किसे दी थी? तो अकबर ने जरी कलम की उपाधि किसे दी थी? तो इसके मोहम्मद हुसैन को दी थी अकबर ने, मोहम्मद हुसैन को जरी कमल की कलम की उपाधि। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अकबर के आदेश से महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद रज्मनामा किसने किया था? तो अकबर के शासनकाल में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, तो किसने किया था? तो इसके से बदायूनी और नकीब खान ने किया था। अकबर के अकबर ने महाभारत का फारसी फारसी भाषा में रजनामा नाम से अनुवाद बताई बदायूनी और नकीब खां द्वारा किया गया था।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अकबर के आदेश से पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद अबुल फजल ने किस नाम से किया था? तो इसके अनवर ए सुहेली के नाम से किया था। अकबर के आदेश से पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद अबुल अबुल फजल ने किया था, तो अनवार ए सुहेली नाम से किया था। क्वेश्चन नंबर एटीन, पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में अकबर ने भू राजस्व के लिए कौन सी पद्धति लागू की थी? तो इसके दस साला पद्धति लागू की थी पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में अकबर ने भू राजस्व के लिए। क्वेश्चन नंबर है, भू राजस्व व्यवस्था के लिए अकबर का दीवान ए अर्थ अर्थ मंत्री कौन था? तो इस क्वेश्चन का टोडरमल था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अकबर के इबादत खानों में जैन धर्म के लिए आमंत्रित धर्म आचार्य कौन थे? तो इसके हरि विजय सूरी और जिन चंद्र सूरी थे दीन इलाही धर्म में और इबादत खाने में आमंत्रित धर्माचार्य। जो हिंदू धर्म के लिए देवी एवं पुरुषोत्तम थे और जैन धर्म के लिए हरि विजय सूरी और जिन चंद्र सूरी थे। और पारसी धर्म के लिए धर्माचार्य कौन थे? तो दस्तूर मेहरजी राणा थे। और ईसाई धर्म के लिए इकाबीबा एवं मोसेरात थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कौन से प्रसिद्ध सूफी संत अकबर के समकालीन थे? इसके शेख सलीम चिश्ती अकबर के समकालीन थे और हिंदू धर्म के प्रसिद्ध संत तुलसीदास भी जैसे कि अकबर के समकालीन थे। क्वेश्चन नंबर टेन, किसके विद्रोह को दबाने में बीरबल की मृत्यु हुई थी? तो इसके यूसुफ जाइयो, तो यूसुफ जाइयो के विद्रोह को दबाने में बीरबल की मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मुगल साम्राज्य में मनसबदारी की प्रथा किसने प्रारंभ की थी? तो इस क्वेश्चन उत्तर अकबर ने सैनिक में सैनिक में मनसबदारी की प्रथा लागू की थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अकबर की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? तो इसे सोलह सौ पाँच ईस्वी में हुई थी अकबर की मृत्यु। क्वेश्चन नंबर टेन, आगरा के निकट सिकंदरा नामक स्थान पर अकबर के मकबरे का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो इस क्वेश्चन जहांगीर द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अकबर ने दास प्रथा का अंत कब किया था? तो इसे पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में किया था अकबर ने दास प्रथा का अंत। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, अकबर ने किस वर्ष जजिया कर समाप्त किया था? तो इसके पंद्रह सौ चौसठ फिफ्टीन सिक्सटी फोर ईस्वी में अकबर ने जजिया कर समाप्त किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अकबर ने किस वर्ष सती प्रथा पर रोक लगाई थी? तो इसके पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में अकबर ने सती प्रथा पर रोक लगाई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, अकबर द्वारा इलाही संवत की शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में अकबर द्वारा इलाही संवत की शुरुआत की गई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी, मुगलों की राजकीय भाषा क्या थी? तो इस क्वेश्चन के अंदर फारसी थी मुगलों की राजकीय भाषा।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बादशाह अकबर किसका पोता था? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का बाबर का पोता था बादशाह अकबर। बाबर का पुत्र हुमायूं था, हुमायूं का पुत्र अकबर था। बाबर अकबर का परदादा था। क्वेश्चन नंबर थर्टी, किस मुगल सम्राट के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है? इस क्वेश्चन अकबर को हिंदू हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, अकबर के दरबार में कौन सा महान संगीतज्ञ था? तो इस क्वेश्चन तानसेन था अकबर के दरबार में महान संगीतज्ञ। तानसेन का मकबरा ग्वालियर मध्य प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, जजिया कर किस धर्म के लोगों से लिया जाता था? जजिया कर किस धर्म के लोगों से लिया जाता था? इस क्वेश्चन हिंदू धर्म के लोगों से लिया जाता था जजिया कर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसे दसवंत था मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, मुगल काल में किस बंदरगाह को बाबुल का बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था? तो इसकी सूरत को बाबुल मक्का या मक्का मक्का द्वार कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, किस राजपूताना राज्य ने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी? किस राजपूताना राज्य ने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी? इस क्वेश्चन का उत्तर मेवाड़ ने नहीं की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, अकबर ने कट्ठाभरण वाणी कट्ठाभरण वाणी की उपाधि किसको दी थी? इस क्वेश्चन का महान संगीत तानसेन को दी थी अकबर ने कट्ठाभरण वाणी की उपाधि। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, अकबर की माता का नाम क्या था? इसका आंसर आपको मैंने पहले ही बता बता दिया, कृपया आपको पता हो तो आप कमेंट कर सकते हो। इसकी हमीदा बानो बेगम थी अकबर की माता। Question number forty, very very important question है, अकबर कितने वर्ष की आयु में सम्राट बना था? इसकी होते तेरह वर्ष की आयु में अकबर सम्राट बना था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, अकबर ने सम्राट बनने पर बैरम खां को कौन सी उपाधि दी थी? बादशाह अकबर ने सम्राट बनने पर बैरम खां को कौन सी उपाधि दी थी? तो इस खान ए खाना, खान ए खाना की उपाधि दी बादशाह अकबर ने सम्राट बनने पर बैरम खां को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान पाटन नामक गुजरात में पाटन नामक स्थान पर किसने बैरम खां की हत्या कर दी थी?
तो इसके पीछे मुबारक खां ने अकबर के अकबर के आदेश से बैरम खां की हत्या कर दी थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति कौन थे? तो इसके पीछे हकीम खां थे हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया था? तो इसके सिसोदिया वंश ने अकबर के सामने कभी समर्पण नहीं किया था, कभी नहीं झुके थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी जिसने बरार को अकबर को सौंपा था, कहाँ की शासिका थी? तो चांद बीबी कहाँ की शासिका थी? तो इस क्वेश्चन का उत्तर है अहमदनगर की शासिका थी प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीबी, जिसने बरार को अकबर को सौंपा था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, अकबर का पोता कौन था? तो इसके शाहजहां अकबर का पोता था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, अकबर के शासनकाल में सबसे बड़ी स्वर्ण मुद्रा कौन सी थी? तो इसके सहन सहनशाह की सहनशाह अकबर के शासनकाल में सबसे बड़ी स्वर्ण मुद्रा थी। और अकबर में मुगल काल में अकबर ने सबसे सबसे पहले स्वर्ण मुद्राएं चलाई थी। और जैसे कि तब तक बहलोल लोदी की मुद्राएं चलती थी अकबर के शासन तक। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, अकबर के शासनकाल में प्रचलित चौकोर चांदी के सिक्के का नाम क्या था? तो इसके जलाली था अकबर के शासनकाल में प्रचलित चौकोर चांदी के सिक्के का नाम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, किस मुगल शासक ने राम सीता की आकृति वाले सिक्के चलाए थे? इस क्वेश्चन अकबर ने चलाए थे राम सीता की आकृति वाले सिक्के। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है, आईने दहसाला, आईने दहसाला किसके द्वारा निर्मित की गई थी? तो आईने दहसाला के रचनाकार कौन है? तो इसके पीछे भू राजस्व के लिए आईने दहसाला पद्धति के का निर्माता टोडरमल थे। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों अच्छा लगा तो लाइक जरूर करो, हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।